लिंग का सामुहिक प्रदर्शन जिसे हम गैंग रेप कहते हैं बाकाइदा टीम बना कर टीम भावना के साथ अंजाम दिया जाता है एकांत में इस्त्री के साथ जोर जबरदस्ती तो खैर सभ्यता का हिस्सा रहा है युद्धों और दुश्मनियों के संदर्ग में वीर्ता दिखाने के लिए भी बलातकार एक खत्यार रहा है मदर ये नई बात है लगभग बिना बात लिंग का हिंसक प्रदर्शन लिंग धारी जब उठते बैठते हैं तो भी ऐसा लगता है जैसे वे लिंग का प्रदर्शन करना चाहते हैं खुजली जैसे बहानों के साथ भी वे ऐसा व्यापक पैमाने पर करते हैं मा बहन की गालियां देते हुए भी वे लिंग पर इत्रा रहे होते हैं आखिर लिंग देखकर ही माता पिता थाली वजाने लगते हैं दाईया नाचने लगती हैं लोग मिठाए के लिए मुँ फाड़े आने लगते हैं ये ज़्यादा पुरानी बात नहीं है जब प्रैड महाशे लिंग पर इतने मुख्थ हुए कि वे एक पेचीता समरचना को समझ नहीं सके लिंग के रूप पर मुख्थ वे उसी तरहे नाचने लगे जैसे हमारी दाईया नाचती भूंजी और सरसप्ताओं के मेल से परिमान और ताकत में गट चोड़ हो गया जाहिरे गुणवत्ता का मीज सत्ता विहीन और वन्चित से होना था हमारे शास्त्र पुरान महांधार्मिक कर्मकांट मनो विज्ञान मिठाई और नाते रिष्टों के योग से लिंग इस तरह स्थापित हुआ जैसे सर्वशक्तिमान स्रिष्ट करता है आश्चर नहीं कि मां की स्तुतियां कई बार लिंग के यशोगान की तरह सुनाई पड़ती है लिंग का हिंसक प्रदर्शन उस समय जरूरी हो जाता है जब लिंग धारी का प्रभाम अंडल भस्त हो रहा हूँ योनी, गर्भाशे, अंडाशे, स्तन, दूद की ग्रंतियों और विवेक सम्मत शरीर के साथ गणात्मक रूप से अलग मनुष्य जब नागरिक समाज में प्रवेश करता है तो वह एक चुनोती है लिंग की आकरती पर मुक्त विवेक हीन लिंग धारी सामोहिक रूप में अपना डगमगाता वर्चस जमाना चाहता है